हे my butterfly, कैसे हैं आप सब? ठीक। J K live part third मैं इसे नहीं बनाने वाली थी, पर कुछ शरारती बटरफ्लाई मेरे कमेंट सेक्शन में उड़ते हुए पार्ट थ्री पार्ट थ्री लगे हुए थे, इसलिए ये बनानी पड़ी। Now let's start. और तुम शरारती बटरफ्लाई देख लेना शांति से। Now let's start.
이 맛에 살지라니.
मैं इस तरह से अपना समय बिता रहा हूँ, ये सब आपकी वजह से है।
내가 이렇게 지낸 것도 뭐 여러분 덕분이죠 뭐.
Thank you.
고맙습니다. 아, 이게 뭐든 할 때 아미 생각을 해야 되겠다 이거.
अब जब भी मैं कुछ करता हूँ, मुझे आर्मी के बारे में सोचने की ज़रूरत है।
제가 지금 숨 쉬고 있는 것도 솔직히 아미 때문인 거야.
अभी मैं जो सांस ले रहा हूँ, ईमानदारी से कहूँ तो आर्मी को धन्यवाद।
오케이. 들숨날숨을 이렇게 달달하게 해주고 있다는
मैं कब तक अपने बाल बढ़ाऊँगा?
언제까지 기를 거냐고 머리요? 솔직히 모르겠어요.
सच कहूँ तो मुझे नहीं पता। ये सच में बिना किसी रीज़न के हैं, कुछ नहीं है।
그냥 아무 이유가 없긴 해요. 없는데
एंड में मैं इसे काट नहीं जा रहा हूँ,
어차피 이제 나중에 다 잘라야 되는 거긴 한데 그냥 뭐랄까,
लेकिन मुझे इसे कैसे कहना चाहिए? आ, यहाँ उजाला हो गया।
아우 아우 밝아. 그런 거 있잖아요. 그냥 좀 당신의 등에 문신이 있다고?
क्या तुम्हारी पीठ पर टैटू है?
내가 내가 등에 타투가 있다고?
मेरी पीठ पर टैटू नहीं है।
없어요. 보여드려요? 없어요.
तुम देखना चाहते हो?
저는 여기 오른쪽 팔밖에 안 했어요.
मेरे बैक पर टैटू नहीं है, मेरे सिर्फ राइट आर्म पर टैटू है।
그리고 요즘에는 야 이것도 진짜 이게 안 하면은 생각이 안 나.
अभी मैं टैटू नहीं बनवा रहा हूँ।
그래서 아무 지금 요즘 뭐 타투도 안 하고 아 집 집 밖에 잘 안 나가요.
मैं बस अपने घर से बाहर नहीं जाता, अगर मेरे पास बाहर जाने के लिए कोई अपॉइंटमेंट ना हो तो।
약속 생기지 않는 이상. 맥주는 힘차게 따르고 아 뭐?
बियर को ज़ोर से डालो। वेट, क्या?
맥주를 힘차게 따르고 그 후 천천히 가늘게 따르면 맛있다고?
बियर को ज़ोर से डालो और फिर धीरे धीरे पतली धार में डालो। ये डिलीशियस होती है।
허허.
क्यों?
왜? 이유가 뭐야?
क्या रीज़न है?
과학적 이론으로 설명을 한번 해주시겠어요?
क्या आप इसके पीछे का साइंटिफिक थ्योरी बता सकते हैं? मैं जानने के लिए एक्साइटेड हूँ।
궁금한데. 오빠,
ओप्पा, अगर मुझे दूसरे मेल आइडल पसंद है, क्या है?
내가 만약 다른 남자 아이돌을 좋아하는데 뭐 어떻게 좋아하면 좋아하는 거지.
यदि आप उन्हें पसंद करते हैं तो मैं क्या करूँ?
뭐 어쩌겠어.
ये मेरी लाइफ नहीं है।
내 인생도 아니잖아.
मुझे तुम्हारी रिस्पेक्ट है।
존중해줘야지. 그래도 한때 나를 좋아해줬던 사람인데.
आप अभी भी उनमें से एक है जो मुझे कुछ समय के लिए पसंद करते हैं। रिस्पेक्ट और अंडरस्टैंडिंग, सम्मान, समझ, विचार।
존중과 이해는, 존중, 이해, 배려, 이 세 개는 꼭 사람에게 가지고 있으면.
एक इंसान को हमेशा ये तीन बातें रखनी चाहिए। कुछ नेटफ्लिक्स शो जो आप रिकमेंड करना चाहते हैं?
오빠가 추천하는 넷플릭스. 요즘
आजकल मैं कुछ देख रहा हूँ, लेकिन मैं कुछ भी नहीं देख रहा हूँ।
내가 뭘 보는데 뭘 안 본다.
तुम समझ रहे हो जो मैं कह रहा हूँ?
뭔 소린지 알아요?
मैं कुछ कर रहा हूँ, मैं कुछ देख रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि मैं हूँ।
내가 뭔가 해. 뭔가 보는데 본 거 같지 않아. 기억이 안 나.
मुझे याद ही नहीं है।
New song, new song, please new song release करो।
신곡, 신곡 뭐 안 나올 수도 있는 거고 나오면 좋은 건데 모르겠어요.
ये अच्छा होता अगर ऐसा कर पाते, पर मुझे नहीं पता।
요즘 그러니까 지금 아까 얘기했듯이 지금 쉬고 있는 상태가 너무 행복하고 좋아서
इसलिए जैसा कि मैंने कहा, मैं अभी ब्रेक लेकर बहुत खुश हूँ। तो हाल ही में इसके बारे में कुछ
그냥 뭔가 요즘엔 뭐 의욕이 없다 이런 건 아닌데 약간 내가 시간을 들여서 뭔가를 좀 집중해서 안 하고 싶은 그런 시점인 것 같아요 지금.
ऐसा नहीं कि मेरे पास will power नहीं है, ऐसा लगता है कि ऐसा लगता है कि मैं समय लेना चाहता हूँ और कुछ पर फोकस करना चाहता हूँ।
그러니까 이게 제가 미리 만약에 조금이라도 뭐가 있고 있고 했으면은 안 그랬을 것 같은데 저는 이제 적응을 되게 쉽게 빨리 한단 말이에요.
मेरे ख्याल से मैं अभी इसी मोड़ पे हूँ। तो जैसे काम, अगर मुझे इधर उधर का कुछ काम होता तो मुझे नहीं लगता कि मैं ऐसा होता,
이제 뭐 작업하거나 그런 게 좀 습관이 되고 하면은 그럴 것 같은데.
लेकिन मैं बहुत जल्दी और आसानी से एडजस्ट कर लेता हूँ। तो अगर म्यूज़िक पर काम करना आदत बन जाए तो मैं ये कर सकता हूँ। क्या हम डेट करें?
숨 쉬면 우리 사귀는 거야.
Okay, let's date.
그래, 사귀자. 사귀어.
चलो डेट करते हैं। ये हमारी फर्स्ट डेट है साथ में।
기대돼. 아이고.
सचवीटा सचवीटा
아, 슈취타, 슈취타. 아, 맞아.
आ सेवनटीन राइट।
아, 아, 세븐틴 맞아. 나 근데 아는 노래가 세븐, 응?
लेकिन जो सॉन्ग मैं उनका जानता हूँ, वैसे सेवनटीन भी कोरिया का ग्रुप है और हाइप कंपनी का ही है।
아니 아니 그 세븐틴 노래방. 노래봐. 세븐틴 노래방. 어... 어... 세븐틴 노래는 진짜 많이 들은 것 같은데.
मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत सारे सेवनटीन के गाने सुने।
흠.
मैं उनके कॉन्सर्ट में भी गया था।
콘서트도 갔다 왔는데. 어... 일단 들어보자.
अभी के लिए कुछ सुनते हैं।
어디? 아, 오늘 멋진 날에 나에게 하고 나타나서 날 빼앗고 Yup. <clears throat> Let's down. I just wanna do this. Just
Okay okay, मैं इसे कट कर रही हूँ,
turn up. Yeah, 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 yeah. 미안합니다.
sorry, I am sorry.
미안합니다.
Sexy नुकीम, ओ ये बहुत हार्ड है, पता है ना सेक्सी नुकीम आरम का सॉन्ग है।
Sexy 느낌. 아, 그 너무 어려워. I just wanna go on. I wanna 남준이 영어 너무 잘해가지고.
नामजून इंग्लिश में बहुत अच्छे हैं।
어?
ओह रुको, आरम नोरा बैंक, नोरा बैंक इस ऐप का नाम है जिस पर जेके गा रहे हैं।
알엠 노래방. 어. 와, 근데 이 노래 너무 가사가 좋아.
वाह, लेकिन ये सॉन्ग बहुत अच्छा है। जेके वाइल्ड फ्लावर गा रहे हैं।
I feel, yeah, I believe very no name but her. 그 발을 하지 않았대. 마치 내 맘이 다시 열망 꿈이 나를 집어삼킨 모든 때 불꽃은 나는 동경했었네. 그저 화려하게 지고 싶었네. 시대병부터 나 상상 붙여주실길 나 소원했었네. 믿었던 게 다 멀어지던 때 이 모든 명예가 이제 멍에가 받았어. 있어도 나를 나로 하게 하소서. Oh, every day and every night 다시 돌아갈 수 없어. I can't 목소리는 목적지로 슬픈 줄로 그를 좀 하자 친구로. 이야, 가사가 어떻게 이래?
हाँ, ये ऐसे कैसे लिरिक्स हैं इतने मज़ेदार।
아니 이런 멜로디가
नहीं, ऐसे गाने इंसान के दिमाग में आ सकते हैं क्या? मैं नामजून की बहुत इज्जत करता हूँ, वो सच में बहुत कूल है।
진짜 멋있다.
मुझे लगता है कि वो सच में कूल हैं। ये अच्छी बात है कि मैंने नामजून को देखा और मैं बिग हिट में आ गया।
아, 남준이 형 보고 여기 어 빅히, 빅히트 들어오기 잘했지. 음, 음, I'm still alive.
Still life, ये भी आरम का सॉन्ग है, इंडिगो एल्बम का।
I'm still alive. I'm still alive. 그렇답니다.
아, 나 그 노래 좋아해.
आ, मुझे ये सॉन्ग पसंद है, एयरबैग।
에어백.
नहीं नहीं मुझे ये पसंद है।
아니 좋아해 말고 아니 아니 그게 아니라 아니 에어백 에픽하이 노래
नहीं नहीं ये नहीं। Hey airbag epic high noraebang.
타, 아 타블로 타블로 씨 타블로 선배님 노래 엄청.
Tablo, mister Tablo, senior Tablo. ये सॉन्ग बहुत अमेजिंग है।
전광판이 보여. 뒤에는 모르겠다.
मैं बाकी नहीं जानता, वैसे भी मुझे ये गाना अच्छा लगा।
이 노래 아무튼 좋아했어. 빵빠라빙 빵빵빵빵 삥삥빵빵빵. 음, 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 음.
ओ, मेरी गर्दन दर्द कर रही है।
또 뭐 있냐? 아우 아우 목 아파. 아우
आ मेरी गर्दन।
아 목 아유 안 보이는구나.
आ, अब तुम मुझे ऐसे नहीं देख पा रहे होंगे ना।
어쩔 수. 아우 목 아파.
आ, मेरा गला दर्द कर रहा है।
어? 남준이 형 왔다고?
नामजून यहाँ है?
남준이 형이 왔다고?
नामजून यहाँ है?
어딘 왔다 갔다고?
वो आए और चले गए।
<gasps> Damn. 있다고?
वो यहाँ है?
남준이 형 어딨어?
नामजून कहाँ है?
남준. 남준이 형 왔다 갔나 봐.
मुझे लगता है नामजून आए थे और चले गए।
아니 나 노래 부르다 몰랐지.
मैं गा रहा था इसलिए मुझे पता नहीं चल पाया।
어떻게 어떻게 알아 내가.
मुझे मुझे कैसे पता चलेगा?
취해서 간대? 갔대?
वो चले गए क्योंकि वो नशे में हैं।
가, 갔으면 어, 어, 어,
वो चले गए। ओह वेल,
뭐라 카노? 아 뭐야?
क्या कहा तुमने? क्या
어? 아 사진인 거야?
वो गए नहीं है?
아 어? 남, 아, 안 갔다고? 어, 남준이 형. 방금 형 노래 불렀는데 어렵더라.
नामजून, मैंने अभी तुम्हारा सॉन्ग गाया था और वो बहुत मुश्किल था।
형 잘 지내죠?
कंफ्यूज मत होना, आरम कमेंट में है। आरम तुम अच्छा कर रहे हो, राइट?
아, 저요?
मेरा मेरा सोने का कोई टाइम सेट नहीं है।
저는 그 잠에 그 시간이 정해져 있지 않기 때문에. 오, 남준이 형 반갑습니다.
ओह नामजून, तुम्हें देखकर खुशी हुई।
예, 형님.
यस आरम, यहाँ क्या हो रहा है?
무슨 일이십니까? 저도 사랑합니다, 형님.
I love you bro, I love you Aram.
사랑합니다, 형님. 네, 형도 행복하세요, 형님.
Yes, तुम भी खुश रहो, सब लोग खुश रहें।
다 같이 행복합시다, 우리.
I love you too Aram.
저도 사랑합니다, 형님. <laughs> 네, 안녕히 주무세요.
Yes, तुम अच्छे से सोना।
좋은, 좋은 꿈 꾸세요, 형님.
Have a sweet dream.
남준이 형 sweet하지.
नामजून स्वीट है।
알겠습니다.
ओके,
어떻게 알고 왔지?
उन्हें आने का कैसे पता चला?
어떻게 알고 왔대?
उन्हें कैसे पता चला?
아, 남준이 형.
ओह नामजून, अगर नामजून ना होते तो मेरी ज़िंदगी कैसी होती?
아, 난 진짜 남준이 형 없었으면 내 인생 어떻게 됐을까? 남준이 형이 그 옛날에 그 영상을 안 찍어놨다면 내 인생은 백팔십 도 달라졌겠지.
अगर बहुत समय पहले नामजून ने वो वीडियो नहीं बनाया होता तो मेरा जीवन एक सौ अस्सी डिग्री अलग होता।
남준이 형 은인이다, 은인이야.
नामजून मेरे रक्षक हैं, वो मेरे रक्षक हैं,
내 은인이야.
वो मेरे रक्षक हैं।
오, 한 시간이 됐구나.
मैंने एक घंटे लाइव कर ली।
왜 약해 보여?
मैं इतना कमज़ोर क्यों दिख रहा हूँ?
저 약해요.
मैं कमज़ोर हूँ, तुम्हारे सामने मैं कमज़ोर हूँ।
여러분들 앞에서. 외톨이? 저, 저,
आउटसाइडर
안 돼요.
मैं नहीं हूँ।
아. 따뜻한 공기.
मैं इसे डरावना लग रहा हूँ ना?
무섭죠, 여러분.
हम्म,
땡, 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 따르, 땡, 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 땡 한번 불러볼까?
क्या मुझे डैंग आना चाहिए?
땡!
डैंग नोरा बैंग।
노래방. 나나나니나나노노니노노노 태치 타 태치 타 차. 웃음 서퍼 다잉 유호 미라 자바 땡 하가정 으라라 땡 힙합 땡 랩스타 땡 그냥 래퍼 땡 이제 넌 하자 야. 아, 힘들다.
ओह मैं थक गया। क्या हम साथ में पिए?
음, 한 잔 같이 마실까? 그래.
ओके, मुझे भी ये पसंद आएगा।
너 요즘 잘 지내냐? 아, 오랜만이다 진짜.
क्या आप सब लोग ठीक हैं? बहुत टाइम हो गया ना। इन दिनों से गुजरना इतना कठिन है, है ना?
아, 요즘 사는 거 힘들다 그지? 한 잔 해. 아, 고생 많다.
Let's drink.
요즘 살만하냐?
तुमने बहुत कड़ी मेहनत की है।
인생 뭐 했냐?
मैंने वर्ल्ड कप सॉन्ग गाया, मैंने वाइब भी गा दिया।
월드컵 노래 불렀고 바이브도 불렀고 했는데 It's the beginning look a lot like Christmas.
मैंने देखा त्योंग ने इसे ऐसा गाया।
태형이 형 커버했던데. 나는 그 태형이 형의 어우 술이 계속 난다.
मुझे लगता है कि त्योंग आ, मुझे बर्फ आ रही है, ये बियर की वजह से है, प्लीज़ अंडरस्टैंड।
맥주니까 이해해줘요. 그 태형이 형의 그 발, 바뀐 발성이 너무 좋아.
जिस तरह त्योंग ने अपनी सिंगिंग स्किल को बदला वो मुझे पसंद आया।
그 담백해진 It's, it's the beginning 약간 약간 어 아주 마음에 들어.
वह स्वीट हो गया है जैसे आ, मुझे ये पसंद है। Good job.
아주 잘했어. <clears throat> 마시지 마세요.
ड्रिंक मत करो, ड्रिंक हेल्थ के लिए हानिकारक होती है।
음주는 건강에 해로 어 그쵸.
राइट, मैं जानता हूँ ये मेरी हेल्थ के लिए सही नहीं है, लेकिन मुझे ये कैसे कहना चाहिए?
건강에 해로운 거 아는데 뭐라 해야 될까? 아, 저는 몸, 몸의 밸런스를 좀 균형을 맞추고자.
अगर मैं सिर्फ हेल्थी हूँ तो मेरा शरीर अपना काम नहीं करेगा। ये इतना हेल्दी है कि मेरे लिए कुछ भी नहीं है और मेरा शरीर अपना काम नहीं करेगा।
근데 또 뭐라 해야 될까? 너무 건강만 하면 몸이 일을 안 한대요.
तो इन अनहेल्दी चीज़ों को इसके लिए जागना होगा और अंदर से लड़ना होगा और इस तरह मैं हेल्दी हो जाऊंगा।
아우 너무 건강하면 뭐 할 거 없는데 이러고 일을 안 한다는 거예요. 이게 좀 안 좋은 성분이 좀 들어가줘야 얘들이 이제 일어나서 싸운다고 안에서. 그러면서 이제 건강해지는 거야.
हाँ, सच बताना चाहिए कि तुम्हें खुद को भी पता है तुमने क्या कहा। आ, शायद नहीं।
넌 나의 구원. 졸, 졸, 졸리면 자요.
अगर तुम्हें नींद आ रही है तो तुम सो सकते हो। मुझे नींद नहीं आ रही है।
난 안 졸려요.
तुम्हें नींद आ रही है तो तुम सो जाओ।
졸리면 자세요.
बाय।
안녕. <laughs> Stay Alive 많이 듣고 싶.
मुझे लगता है तुम सच में स्टे अलाइव सुनना चाहते हो, लेकिन स्टे अलाइव जब मैंने इसे रिकॉर्ड किया था तब भी ये बहुत मुश्किल था।
아 근데 Stay Alive는 녹음할 때도 진짜 너무 힘들었는데. 뭐라고? 아 이게 아 왜 이래.
ये ये क्या है?
어땠을까? 세븐틴 원우 분이 제 사촌이라고요?
क्या तुम सेवनटीन के वोनू के कज़िन ब्रदर हो?
아유 아니요.
नहीं, मैं नहीं हूँ।
음. 하...
अगर तुम बहुत पीते हो और गाते हो।
이렇게 술 많이 마시고 노래 부르면 나 저 술 많이 안 마셨는데.
मैं ज़्यादा नहीं पीता।
이건 이제 두 캔째.
ये मेरा सेकंड can है।
문신을 보여달라고.
अपने टैटू दिखाओ।
나 근데 문신을 좀 디테일하게 보여준 적이 없네 이때까지.
मैंने सच में कभी आपको अपने टैटू नहीं दिखाए ना।
자, 일단은 좀 제가 설명을 해드릴게요.
पहले मुझे एक्सप्लेन करने दो। पहले यहाँ आर्मी लिखा है।
자, 여기 아미가 있습니다.
यही मुझे पहली बार टैटू मिला, मेरा पहला टैटू।
일단 이게 제가 제일 첫 번째로 한 곳이고 한, 한 타투고, 어, 그냥 모르겠어요.
मुझे नहीं पता, मैं बस मुझे ये कैसे करना चाहिए।
그냥 저는 뭐라 해야 되지?
आर्मी मेरे लिए वह है जिस पर मुझे भरोसा है।
아미가 나한테는 너무 당당한, 지금도 뭐 그렇지만 너무 자랑스럽고, 그래서 이 아미를
यह अब भी वैसा का वैसा ही है। मुझे इस बात पर बहुत गर्व है। इसलिए आर्मी टैटू को ऐसी जगह पर बनाने का मतलब नहीं था जहां आप इसे देख नहीं सकते थे, इसलिए मैं नहीं बना सका।
안 보이는 곳에다가 하는 거는 말이 안 되는 거야. 그래서 어쩔 수, 아, 왜냐면 처음에는 그냥 이거 아미만 하고 싶었어요.
सबसे पहले मैं सिर्फ यही आर्मी टैटू बनाना चाहता था। मैं बस इसे पूरा करना चाहता था।
그것만 딱 새기고 싶어. 폰트가 좀 약간 아쉬운데
मैं फ़ॉन्ट को लेकर थोड़ा परेशान हूँ।
좀 더 화려하게 하고 싶었는데 아미는 화려해야 되니까 약간 나한테 너무 화려한 존재니까 근데 너무 좀 심플하게 나와서 아무튼 이게 아미에 제일 먼저 했어요.
मैं इसे और शानदार बनाना चाहता था क्योंकि आर्मी को शानदार होना चाहिए, जैसे आर्मी मेरे लिए इतनी शानदार जो है। लेकिन ये इतना सिंपल बना तो एनीवे मैंने सबसे पहले आर्मी टैटू बनवाया।
여러분 생각했는데 이제 아 그리고 아미하고 여기 이 왕관은
मैंने आर्मी बनाया और उसके बाद यहाँ क्राउन पहनाया। जैसे आर्मी यहाँ है और यहाँ ए से शुरू होता है, इसलिए मैंने टॉप पर एक क्राउन रख दिया।
그냥 아미가 있고 어쨌든 A가 처음 시작하니까 여기에다가 왕관을 씌워준 거예요. 왕관을 씌워줬고 아미, 아미한테 왕관을 씌워준 거고, 그리고 여기 J는 그냥 제이케이의 J인데 이거 왕관이랑 그다음 J랑 이렇게 대칭이 되게 왕관 있는 자리 옆에 한 거고,
मैंने ऊपर एक ताज पहनाया। मैंने आर्मी को एक ताज पहनाया। और यहाँ जे, जे के से सिर्फ जे है, ये क्राउन है और जे, मैंने जे को क्राउन के बगल में रखा है, इसलिए ये सिमिलर है।
그리고 이거는 그냥, 그냥 한 거고,
और यह मैंने अभी अभी ये किया है।
그때 막 그때 타투샵에 있던 사람들, 이거는 그냥 제가 좋아하는 이모티콘,
मैंने ये सिर्फ उन लोगों के साथ किया जिसके साथ मैं टैटू शॉप पर था। ये सिर्फ इमोजी है जो मुझे पसंद है। ये एक इमोजी है और ओरिजिनली ये पर्पल कलर का था, लेकिन अब यह एक तरह से खरोच के रंग में बदल गया है।
이모티콘이고, 이거는 보라 색깔인데 원래 지금 약간 그냥 멍든 색깔로 바뀌었어요.
तो मुझे लगता है कि मैं इसे सच में ब्राइट पर्पल रंग में बदल दूंगा।
그래서 이거는 아마 좀 이제 설치를 할 것 같고 쨍한 보라색으로 할 것 같고, 이거는 뭐 여기 이 공육일삼 다 아시죠?
यहाँ ज़ीरो सिक्स थर्टीन, ये आप सभी जानते हैं, राइट? आपको ये पता है।
아시고, 이건 마음이 여기는 다 그냥 이 이모티콘 빼고 요거 사이에 있는 거 빼고는 다 여러분들이랑 관련.
और ये आर्मी लोगो है। यहाँ सब कुछ है और इमोजी और बीच में एक को छोड़कर ये सभी आपसे रिलेटेड हैं।
솔직히 이거를 다 좀 develop을 하고 싶은데 커버업을 좀 더, 좀 더 선명하고 이쁘게 하고 싶은데 요즘엔 좀 타투하고 싶다는 생각이 딱히 안 들어서 안 하고 있고,
सच कहूँ तो मैं इन सबको कवर करके फिर से नया करना चाहता हूँ। मैं इन्हें सुंदर दिखाना चाहता हूँ। और यह भी सच कहूँ तो ये एक कवर अप था।
그리고 요것도 솔직히 이거는 이제 cover-up 한 건데 이게 아마 제일 최근인가?
मुझे लगता है कि ये अभी का है। अभी के लिए इतना ही। जेके ने बाकी टैटू के बारे में भी डिटेल दी है, वो कल के लास्ट पार्ट में देखेंगे। कल फाइनली जेके की लाइफ का फर्स्ट पार्ट पूरा होगा। तो कल मिलते हैं। Take care, bye bye.